Hello students, welcome to VidyaInstitute. जैसा सभी को पता है कि हमारे चैनल पर आपको नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के मैथ्स के ज़्यादातर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की क्लास मिल जाती हैं। तो जिन स्टूडेंट्स ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है वो सब्सक्राइब कर ले, और किसी को कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसकी वीडियोस बना के चैनल पर डाल सकता हूँ। तो आज हम करेंगे class 11th conic section exercise 11.1 का question 10। टॉपिक है circle. The equation of circle passing through the point. एक सर्कल की इक्वेशन बतानी है जो इन दो पॉइंट से पास कर रहा है, 4 1 और 6 5। मतलब सर्कल पे दो पॉइंट हमें गिवन है ये, and having centre on the line. और इस सर्कल का जो सेंटर है वो इस लाइन पे लाई कर रहा है, four x plus y equal to sixteen. अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले equation of circle. Equation of circle क्या होती है, x माइनस एच का होल स्क्वायर y माइनस के का whole square equal to R square. इसकी जनरल फॉर्म को हम यूज नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो एनसीईआरटी के सिलेबस के हिसाब से नहीं है। तो सेंटर है h कोमा के और वो इस लाइन पे लाई कर रहा है और ये दोनों पॉइंट सर्कल पे है। तो हम क्या करेंगे, इन बातों का यूज करेंगे। ये जो सर्कल है कौन से पॉइंट से पास कर रहा है, 4 1 एंड 6 5। तो इसलिए हम इस सर्कल की इक्वेशन में x की जगह 4 और y की जगह 1 पुट कर देंगे एक बार। तो 4 माइनस एच का होल स्क्वायर 1 माइनस के का होल स्क्वायर, क्योंकि पासिंग का मतलब सभी को पता है यही होता है। और एक बार 6 पुट कर देंगे, 6 और 5।
तो ये दो हमारी इक्वेशन बन गई। क्योंकि दोनों इक्वेशन हमारी आर स्क्वायर के इक्वल है, इसलिए हम इन दोनों को इक्वेट कर सकते हैं बड़ा आराम से। मेनली हमें क्वेश्चन में चाहिए क्या, सर्कल का सेंटर एंड रेडियस। तो हमें एच, के और आर फाइंड करने हैं। तो हम क्या करेंगे, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड इन दोनों इक्वेशन को इक्वल रख देते हैं। इससे हमारी एक लीनियर इक्वेशन बन जाएगी in two variable, 16 plus h square minus eight H. ठीक है, तो इसमें हम जो हमारा कैंसिल हो रहा है कैंसिल कर देते हैं, एच स्क्वायर से एच स्क्वायर, के स्क्वायर से के स्क्वायर। अब एक इक्वेशन बना लेते हैं इन टू वेरिएबल। ट्वेल्व एच को इधर लेके जाएंगे तो फोर एच, इसको इधर ले आएंगे तो एट के इक्वल टू थर्टी सिक्स और ट्वेंटी फाइव, सिक्सटी वन में से सेवनटीन माइनस कर देंगे तो फोर्टी फोर, और इसको डिवाइड कर लेते हैं फोर से, तो h plus two के इक्वल टू इलेवन। ये हमारी एक इक्वेशन बन गई। अभी क्वेश्चन में बोला है कि सेंटर इस लाइन पे लाई कर रहा है, तो एच और के इस पे लाई कर रहे हैं, तो हम इसमें एक्स की जगह एच और वाई की जगह के पुट कर देंगे। तो अब क्या लिखेंगे, because centre lies on the line four x plus y equal to sixteen, इसलिए x की जगह हम h पुट कर देते हैं और y की जगह k। तो ये हमारी दो इक्वेशन बन गई। अब हम इन दोनों को सॉल्व करेंगे बाय एलिमिनेशन मेथड, या जिसको जो भी सही लगता है। तो हम इसको फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं और इसको वन से, तो कितना आ गया four h plus eight के फोर्टी फोर। वहाँ पे डिवाइड करने की ज़रूरत ही नहीं थी, लेकिन हमें पता नहीं था उस टाइम।
तो सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो सेवन के इक्वल टू ट्वेंटी एट है ना, तो के की वैल्यू फोर आ गई। पुट के इन किसी भी इक्वेशन में पुट कर देते हैं, फोर में पुट कर दिया तो four h equal to twelve, h की वैल्यू थ्री, तो एच और के आ गया। अब हम क्या करेंगे, पुट एच के इन किसी भी इक्वेशन में रख देते हैं, फर्स्ट या सेकंड में एच और के की इक्वेशन, तो उससे हमें क्या मिलेगा, एच और के की वैल्यू उससे मिल जाएगा रेडियस। तो एच कितना था हमारा थ्री, तो हम इसको इक्वेशन वन में पुट करते हैं। क्या थी इक्वेशन वन, फोर माइनस एच और वन माइनस के, तो फोर माइनस एच और वन माइनस के का square equal to R square, तो वन और थ्री का स्क्वायर, आर स्क्वायर हमारा टेन आ गया। मतलब आर पूछा है तो हम रेडियस निकाल सकते हैं, लेकिन जरूरत नहीं है। तो इक्वेशन ऑफ सर्कल हमारी क्या आ गई, तो x minus h y minus k, k की जगह कितना लिखना, फोर इक्वल टू टेन, और हम इसको एक्सपेंड कर देंगे दोनों को, तो मैं आंसर लिख देता हूँ, डायरेक्ट आंसर आएगा x square plus y square minus six x minus eight y plus fifteen equal to zero. ये हमारा आंसर हो गया। तो इस तरह से हमने सर्कल की इक्वेशन निकाल दी जो दो पॉइंट से पास कर रहा है और उसका सेंटर एक लाइन पे लाई कर रहा है। इसी तरह से हम कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं जिसमें सर्कल पे तीन पॉइंट दे रखे हैं, तो उसकी वीडियो मैं बना दूंगा। इसी के जैसा क्वेश्चन आपको इलेवेंथ क्वेश्चन करना है सभी को, ये होमवर्क है, और मेरे को कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखना है। Thank you very much.